लाल किताब को एक भारतिय जोतिश ग्रंथ कहा गया है। इस लाल किताब में कुछ सरल और आसान उपाय बताये गए हैं। ऐसा कहा जाता है कि लाल किताब के इन उपाय से चंद दिनों में सम्रिधी, प्रचूर्ता एवं धन को आकरशित किया जा सकता है। ये सुजाव ग्रह की स्तिती एवं नक्षत्रों के आधार पर दिये गए हैं। वहीं जोतिश आचार्य पंडित पंकच पाठक के अनुसार बताया कि लाल किताब में कुछ उपाय हमारे धर्म ग्रंथों से ही लिए गए हैं। जिसमें जीवन की हर मुश्किलों को दूर करने के बारे में बताय गया है। कहा जाता है कि इसमें दिये गए उपायों को करके चंद दीनों में सम्रद्धी, प्रचूर्टा एवं धन को आकर्शित किया जा सकता है। जानिये लाल किताब में क्या कुछ उपाय बताये गए हैं। भारती जनातन धर्म परंपरा में जिस प्रकार से पुरान, वेद, उपनिश्द, रहमन ग्रंथों की मानिता है। वैसे ही जोतिस की ग्रंथों की भी मानिता है। परंटु लगवक 60-70 वर्ष पूर्व एक लाल किताब यहां प्रेशलन में आई है। जिसमें जोतिस ही उपाये बताये गए हैं। लेकिन उन जोतिस ही उपायों का पूर्ण रूप से सनातन धर्म से कोई विशेश संबंद नहीं है। लेकिन आपने इसके संबंद में प्र दिखलाई है। हमारे सनातन धर्म में वैसे ही शुक्रबार को देवी का दिन माना गया है। और नो दुरगाओं को जो है नो देवियों को नो दुरगाओं का रूप माना गया है। तो यह कहीं ना कहीं उपाय हमारे सनातन धर्म से ही लिया गया है। ब्यापार में लाब के को बोजन देना यह हमारे तनातन धर्म की ही परंपरा है मानशिक परिशानी हो लाल किताब में लिखाए कि 40 दिन तक आप भूट ना बोलें कि जोडी में लाल कपड़े में सोने या चांदी का शिक्का रखने से धनलाव होता है गुरू की कृपा प्राप्त करने के लिए गाय को गड़ खिलाएं सनी की प्रसंथा के लिए गरीब को जूते-चप्पर इत्यादी का दान करें शुक्र की प्रसंथा के लिए चींटी को कुआटा दीजिए घर को सच्छ रखें अव्यवस्था या गंदगी घर में हो तो उसको हटाईए पानी की बरवादी ना करें इस प्रकार के उपाए उस लाल किताब में विभिन प्रकार की समस्याओं के लिए बताए गए लोकल एटिंग नर्मदापुरम से दुर्गेश सि है राजबूत की रिपोर्ट यह वीडियो जोतिश के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बनाई गई है लोकल एटिंग इसकी पूस्ची नहीं करता है